किसानों के लिए एक बड़ी अपडेट आ चुका है। सभी किसान अभी घर बैठे अपने मोबाइल नंबर को अपडेट करा सकते हैं। तो दोस्तों, इसी वीडियो में हम जानेंगे किसानों के लिए जो मोबाइल नंबर की अपडेट हुआ है, यह अपडेट किस कैटेगरी किसानों के लिए बहुत ज़रूरी यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट हुआ है, ये हम जानेंगे। सभी किसान मोबाइल नंबर अपडेट कर सकते हैं कि नहीं, इसके बारे में भी जानकारी देंगे, क्योंकि ऐसे भी बहुत सारे किसान हैं जिन किसानों का पुराना मोबाइल नंबर खो चुका है, ई के वाई सी कर, कर नहीं पा रहे, यानी कि ई के वाई सी करने के बाद मोबाइल नंबर खो चुका है, जिसकी वजह से ओ टी पी नहीं आ रहे, ई राज भी चेक नहीं कर पा रहे। उन सभी लाभार्थियों के लिए अपने जो मोबाइल नंबर अपडेट है ये अपडेट कर सकते हैं कि नहीं, इसके बारे में भी जानकारी शेयर करेंगे। वीडियो का अंत तक बना रहिएगा। सबसे पहले तो हम फार्मर कॉर्नर पर आने के बाद दो ऑप्शन मिलेगा आपको, मोबाइल नंबर अपडेट और नीचे आपका बेनिफिशियरी लिस्ट। ये जो दो ऑप्शन है ये फार्मर कॉर्नर पर ऐड किया है। और किसान सम्मान निधि योजना का जो वेबसाइट है, वेबसाइट फार्मर कॉर्नर पर आने के बाद जितने भी ऑप्शन शो करता है ये किसानों के लिए बहुत एलिजिबल होता है। तो दोस्तों, अभी हम फार्मर कॉर्नर पर आके अपडेट मोबाइल नंबर पर क्लिक करके हम चेक करेंगे अपने आप मोबाइल नंबर को कैसे अपडेट कर सकते हैं, पुराना मोबाइल नंबर बदल सकते हैं कि नहीं कि नहीं। अगर ई के वाई सी करने वाला मोबाइल नंबर साथ में नहीं होगा तो नए मोबाइल नंबर कैसे जोड़ सकते हैं, जोड़ सकते हैं कि नहीं, सारी जानकारी शेयर करेंगे। सबसे पहले तो हम अपडेट your mobile number यानी कि अपडेट मोबाइल नंबर पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये पेज ओपन होगा, जिसमें चार्ज बाय रजिस्ट्रेशन नंबर और आधार नंबर शो होगा। सभी को मैं सजेस्ट करूंगा आधार नंबर पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद आपका pm kisan पर देने वाला जो भी आधार नंबर है, ये आधार नंबर फार्मर का डाल दीजिएगा। आधार नंबर डालने के बाद इसमें जो भी कैप्चा दिखाई देगा सेम कैप्चा आपको ये बॉक्स पर डालना है। सेम कैप्चा डालने के बाद चार्ज पर क्लिक करना है। करने के बाद आपके सामने इसी तरह कॉन्सेंट मिलेगा, जिस पर आपका टर्म एंड कंडीशन लिखा होगा, इस पर थोड़ा मैसेज भी लिखा होगा, जिसके मदद से सभी किसान ये हिंदी में ट्रांसलेट करके भी पढ़ सकते हैं। ये गाइडलाइंस के हिसाब से इनकम टैक्स के मदद से भी ये लागू किया है। अगर आपका आधार नंबर से कोई इनकम टैक्स पे कर रहा है तो आप आधार नंबर अपडेट करने के बाद यानी कि मोबाइल नंबर अपडेट करने के बाद आपको किसान सम्मान निधि योजना का पैसा नहीं मिलेगा। तो दोस्तों, ये सिस्टम पर क्लिक करने से पहले सभी किसान हिंदी में ट्रांसलेट करके ये जरूर पढ़ लीजिएगा। अगर आप आम किसान हैं, आपको कोई इनकम टैक्स का प्रॉब्लम नहीं है, यानी कि आपका कोई एक्स्ट्रा ऐसे कोई टैक्स वगैरह नहीं है अपना आधार कार्ड यानी कि मोबाइल नंबर के साथ, तो आपको निश्चिंत के हिसाब से आपको सिर्फ गेट आधार पर क्लिक करना है। करने के बाद आपके सामने और एक पेज ओपन होगा जिसमें पॉपअप मिलेगा, सिंपली ओके पर क्लिक करना है। करने के बाद आपके जो आधार के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उसी पर से अंकों का ओटीपी मिलेगा। सिंपली आपको एंटर आधार ओटीपी के जगह ओटीपी डालना है। ओटीपी डालने के बाद वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करना है। वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करने के बाद इसी तरह प्रोसेसिंग में होगा। उसके बाद आधार जो इसमें ओटीपी होगा यह वेरीफाइड हो जाएगा।
वेरीफाइड होने के बाद फार्मर की डिटेल्स आ जाएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर, फार्मर का नाम क्या होता है, मोबाइल नंबर इस पर शो नहीं होगा, आपको मोबाइल नंबर अपडेट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद इसमें आधार नंबर लिखा होगा, डेट ऑफ बर्थ लिखा होगा, जेंडर भी लिखा होगा। लेकिन जो लाभार्थी ई के वाई सी नहीं किया है, आधार पर ओ टी पी नहीं आ रहा है, उन सभी लाभार्थी मोबाइल नंबर अपडेट नहीं कर सकते। और जिन लाभार्थियों का ई के वाई सी करने के बाद पुराना वाला जो ई के वाई सी करने के टाइम जो भी मोबाइल नंबर दिया था वो मोबाइल नंबर आपके पास नहीं है, लेकिन आधार के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उसी मोबाइल नंबर आपके सामने है, तो आप इसकी मदद से भी आप नया मोबाइल नंबर को ऐड करा सकते हैं। अगर आपके पास आधार में जो भी मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर आपके साथ नहीं है तो आप इसमें मोबाइल नंबर अपडेट नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल के हिसाब से पुराना वाला नंबर अगर आपका इसमें ओटीपी आ रहा था, अभी आप एक नया नंबर देना चाहते तो इसमें आप नया नंबर को ऐड कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे फार्मर हैं जिसका मोबाइल नंबर अभी अपडेट करना चाहते हैं, उन सभी लाभार्थियों के लिए इसमें ये जो अपडेट है बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है। लेकिन सभी किसानों को एक बार एक बार मोबाइल नंबर इसमें अपडेट कर देना है। अगर आपका पुराना मोबाइल नंबर है उसके बाद भी पुराना मोबाइल नंबर डाल के भी आप मोबाइल नंबर को अपडेट करा सकते हैं। मोबाइल नंबर अपडेट करना बहुत एक इंपॉर्टेंट बना दिया है, जिसकी वजह से ये ऑप्शन ऐड कर दिया है। अगर आपका नया मोबाइल नंबर है उसके बाद भी अपडेट कर सकते हैं, पुराना मोबाइल नंबर है उसके बाद भी अपडेट कर सकते हैं, लेकिन सभी को अपडेट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मोबाइल नंबर डालने के बाद गेट ओटीपी पर क्लिक करना होगा। आपने जो भी मोबाइल नंबर इसमें पेश होगा उसी पर ओटीपी मिलेगा। सिंपली आपको ओटीपी डाल के एंटर ओटीपी के जगह ओटीपी इसमें डालना होगा। उसके बाद वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करना होगा, क्योंकि जो भी मोबाइल नंबर अभी आप ऐड करना चाहते हैं उसी पर भी आपको ओटीपी मिलेगा। ओटीपी डाल के वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर दीजिएगा। करने के बाद इसमें क्लिक फॉर अपडेट फिर से इसमें मिलेगा, आपको सिर्फ क्लिक फॉर अपडेट पर क्लिक करना है। करने के बाद प्रोसेसिंग चार्ज में टाइम लेगा। तो दोस्तों आपका जो भी मोबाइल नंबर अभी आपने ओटीपी के साथ वेरीफाई किया था वो मोबाइल नंबर अपडेट हो जाएगा, चाहे आपका पुराना हो या नया हो, लेकिन उसी बाद जो मोबाइल नंबर है ये अपडेट हो जाएगा। मोबाइल नंबर अपडेट करने से आपका बहुत बेनिफिट होने वाला है। इसके लिए सभी लाभार्थी मोबाइल नंबर को अपडेट कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे किसान हैं जिनका तो ओटीपी आ रहा है लेकिन किसान सम्मान निधि योजना का कोई भी मैसेज नहीं मिलता है। अगर आपका किसान सम्मान निधि योजना में कुछ प्रॉब्लम होगा तो आपको मैसेज के द्वारा आपको चेतावनी भेज दिया जाएगा कि आपको यह प्रॉब्लम है, जिसके वजह से आपको किसान सम्मान निधि योजना की तरफ से 18 नंबर का इंस्टॉलमेंट नहीं मिलेगा, यानी कि यह नंबर का इंस्टॉलमेंट नहीं मिला है। इसके लिए सभी किसानों को मोबाइल नंबर अपडेट करना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि किसान सम्मान निधि योजना की तरफ से कभी-कभी बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज शेयर हो जाता है। तो दोस्तों इसी वीडियो के अंदर मैंने तो बता दिया कि आप सभी लोग मोबाइल नंबर अपडेट कैसे करा सकते हैं। इसी प्रोसेस से सभी लाभार्थियों को मोबाइल नंबर अपडेट करना होगा। कभी-कभी आपका नेटवर्क के वजह से बहुत टाइम लग सकता है कि आपका प्रोसेसिंग में आ सकते हैं, तो आपको ये ये जो पेज है इसको नहीं करना है, आप लोगों को वेट करना है। करने के बाद आपको मोबाइल नंबर अपडेट हो जाएगा, इसके लिए आपको कोई घबराने का बात नहीं है। तो दोस्तों अगर आपका मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट डाल दीजिएगा। चैनल पे पहले बार विजिट किया तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को अलाउ कीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।